नमस्ते दोस्तों, मैं सोनिया गिदवानी, मेरे चैनल Sonia's Cooking में आप सबका स्वागत है। आज हम कार्तिक मास के बारे में बात करने जा रहे हैं। हिंदू पुराण की मान्यता के मुताबिक हर माह की अपनी अलग खूबी होती है, परंतु कार्तिक मास की महिमा अपने आप में विशेष है। हिंदू पंचांग के अनुसार आठवां महीना कार्तिक महीना कहलाता है। जिस तरह सतयुग के समान कोई युग नहीं, वेद के समान कोई शास्त्र नहीं, गंगा के समान कोई तीर्थ नहीं, इसी तरह कार्तिक के समान कोई महीना नहीं। कार्तिक महीने को लक्ष्मी, सद्बुद्धि और मुक्ति प्राप्त करने वाला मास कहा जाता है। कार्तिक महीने को रोगनाशक मास भी कहते हैं। इस माह में पूजा पाठ का विशेष महत्व है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कार्तिक मास में किन किन कामों को करने से शुभ फल की प्राप्ति होती है। वो चमत्कारिक पांच दिन कौन से हैं जब आप तुलसी माता पर दिया जलाकर पूरे कार्तिक मास में की गई पूजा के जितना फल पा सकते हैं। कार्तिक का महीना श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी को अति प्रिय है। इस माह में भगवान विष्णु जी जल में निवास करते हैं। इनकी पूजा से माता लक्ष्मी का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है। जिस तरह श्रावण मास भगवान शिव के लिए है, उसी तरह कार्तिक मास विष्णु जी का विशेष महीना है। कार्तिक मास में किए जाने वाले शुभ कार्यों से विशेष पुण्य प्राप्त होता है। इस महीने में की जाने वाली पूजा से भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं और अपने भक्तों पर विशेष कृपा करते हैं। कार्तिक मास शरद पूर्णिमा के दिन से शुरू होकर kartik purnima तक होता है। यह महीना सबसे पवित्र माना जाता है, सर्वश्रेष्ठ माह कहलाता है। इस महीने में पूजा पाठ, तप, दान, पुण्य का अति महत्व है। इस महीने में करवा चौथ, धनतेरस, दीपावली, गोवर्धन पूजा, छठ महापर्व, देवोत्थान एकादशी समेत कई त्योहार आते हैं। इस महीने में भगवान विष्णु योग निद्रा से जागते हैं और सृष्टि में आनंद और कृपा की वर्षा होती है। माता लक्ष्मी की बहुत कृपा रहती है। वे धरती पर आती हैं और भक्तों को अपार धन देती हैं। कहा जाता है कि इस पवित्र माह में जो व्यक्ति कुछ नियमों का या उपायों का श्रद्धा पूर्वक पालन करता है, उसे शुभ फल की प्राप्ति होती है, उसकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं, जीवन में धन, सुख और समृद्धि बढ़ती है। तो चलिए शुरू करते हैं कि नियम कौन से हैं। पहला नियम है तुलसी पूजा। इस महीने में तुलसी पूजन, नया तुलसी का पौधा लगाना, तुलसी को जल चढ़ाने व दिया जलाने का विशेष महत्व है। वैसे तो हमेशा ही तुलसी का पूजन किया जाता है, परंतु इस महीने में तुलसी पूजन का महत्व कई गुना बढ़ जाता है। तुलसी की पूजा भगवान शालिग्राम के साथ करनी चाहिए। इससे सभी तरह के रोग मिट जाते हैं, जीवन में सुख शांति बढ़ जाती है। इस महा एकादशी पर तुलसी विवाह भी होता है। कहा जाता है विवाह संबंधी दिक्कतें भी दूर हो जाती हैं।
दूसरा नियम है दीप दान का। जी हाँ, कार्तिक माह में दीप दान का प्रमुख महत्व बताया गया है। इस माह में भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी, यमदेव और पीपल देव के समक्ष जलाशयन दीपक जलाने से घर में सुख शांति आती है, सारे पाप नष्ट हो जाते हैं, जीवन में पॉजिटिविटी आती है। सायंकाल के समय नदी, तालाब आदि जगहों पर, अंधेरी जगहों पर जाकर दीप जलाकर रोशनी करनी चाहिए। इससे शुभ फल की प्राप्ति होती है, सभी तरह के संकट समाप्त होते हैं, कर्ज से मुक्ति मिलती है। कार्तिक मास आरोग्य मास भी कहा जाता है। कार्तिक मास आरोग्य प्रदान करने वाला, रोग विनाशक, समृद्धि प्रदान करने वाला और माँ लक्ष्मी की पूजा के लिए सर्वोत्तम है। हमारा अगला नियम है नदी स्नान। जी हाँ, इस माह में पवित्र नदी में स्नान करने का बहुत महत्व है, क्योंकि भगवान विष्णु कार्तिक माह में जल में निवास करते हैं। कहते हैं कार्तिक मास में प्रातःकाल जल्दी उठकर चांद तारों की मौजूदगी में सूर्योदय से पूर्व ही स्नान करना चाहिए। अगर आप नदी स्नान नहीं कर सकते तो जिस जल से आप स्नान करें उसमें थोड़ा सा गंगा जल मिला दें। ऐसा करने से भी नदी स्नान जैसा फल मिलता है। हमारा अगला नियम है दान। इस माह में दान का भी महत्व है। अन्नदान, वस्त्रदान, जो भी आप अपनी क्षमता के अनुसार कर सकते हैं वह करें। चावल का दान करना शुभ होता है, इससे चंद्र दोष से मुक्ति मिलती है। पूजा, अगला नियम है पूजा। इस माह में की गई पूजा का फल कई गुना बढ़ जाता है। तीर्थ पूजा, गंगा पूजा, विष्णु पूजा, लक्ष्मी पूजा, यज्ञ, हवन का बहुत महत्व है। कार्तिक मास में शिवलिंग की पूजा करने को भी शुभ माना जाता है। इससे भगवान शिव की असीम कृपा मिलती है। द्वार पूजा का भी विशेष महत्व है। इस महीने घर के मुख्य दरवाजे पर आम के पत्तों को लगाना चाहिए। हमारा अगला नियम है लक्ष्मी जी को भोग। जी हाँ, माता लक्ष्मी को भोग। लक्ष्मी माता को खीर बहुत पसंद है। प्रतिदिन खीर का भोग लगाने से धन समृद्धि बढ़ती है, धन की हानि नहीं होती। इसीलिए दीपावली के दिन लक्ष्मी माता की विशेष पूजा होती है। हमारा अगला नियम है सूरज को अर्घ देना। सूर्योदय के समय सूर्य को अर्घ देने से सभी तरह के पाप दूर होते हैं, दोष मुक्त होते हैं। अगला नियम आंवला पूजन। जी हाँ, इस माह में आंवला के वृक्ष की विशेष पूजा होती है। आंवला श्रेष्ठ औषधि माना जाता है। कहते हैं आंवला के वृक्ष को भगवान शिव और भगवान विष्णु का प्रतीक मानकर लक्ष्मी जी ने उसकी पूजा की थी।
अब हम बात करते हैं उन चमत्कारिक पांच दिनों की, जिन दिनों पूजा करके हम पूरे कार्तिक मास की पूजा का फल उठा सकते हैं। जी हाँ, भीष्म पंचक कहते हैं जिन्हें। भीष्म पंचक का समय कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी से आरंभ होता है और kartik purnima तक चलता है। पूरे पाँच दिन चलने वाले इस पंचक कार्य में स्नान और दान का बहुत ही शुभ महत्व होता है। भीष्म पंचक का यह व्रत अति मंगलकारी है और पुण्यों की वृद्धि करने वाला होता है। जो भी श्रद्धापूर्वक इन पांच दिनों का व्रत एवं पूजा पाठ दान कार्य करता है वह मोक्ष को पाने का अधिकारी बनता है। अगर आप किसी कारण से अब तक कार्तिक माह में पूजा पाठ, तप जप, दान पुण्य नहीं कर पाए हैं तो कोई बात नहीं। भीष्म पंचक के ये चमत्कारिक पांच दिन आपने जल्दी स्नान करके प्रातःकाल तुलसी पर जल चढ़ाया और सुबह शाम दोनों वक्त दिया जलाया तो आपको पूरे महीने की गई पूजा के जितना फल मिलेगा। अगर दिया तीन सौ पैंसठ बाती वाला हो तो और भी अच्छा। तो देर किस बात की है, तैयार हो जाइए। इन पांच चमत्कारिक दिनों में पूजा पाठ करिए और पूरे महीने की पूजा का फल उठाइए। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। Thank you so much. मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you.